नमस्कार दर्शकों, मैं रितेश गुप्ता एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दर्शकों, जिस तरह से हम सब जानते हैं कि Jammu Kashmir में हाई कोर्ट द्वारा जो है Illegal Mining पर बैन लगाया गया है, लेकिन बावजूद इसके हम देखते हैं कि धड़ल्ले से जो है Illegal Mining की जा रही है, जिसका प्रभाव जो है आने वाले दिनों में हमें देखने को मिल सकता है। हमारी नदियां जो हैं वो सूख सकती हैं, इनका प्रभाव कहीं ना कहीं जो है हमारी नदियों पर पड़ने वाला है। आइए जाने का प्रयास करते हैं कि इस पर हमारी आम जनता क्या कहना चाहती है, जो इस वक्त Illegal Mining के कारण जो है काफ़ी प्रभावित हो रही है। इस वक्त मेरे साथ हैं एडवोकेट दिवाकर शर्मा जी। आइए इनसे जाने का प्रयास करते हैं कि Illegal Mining को किस नज़रिए से देखते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
Sir, mining और Illegal Mining जिस तरह से हम देख रहे हैं कि लगातार यहाँ पर की जा रही है, इससे जो है काफ़ी लोग परेशान हो रहे हैं। Illegal Mining को रोकने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए और आप भी जिस तरह से एक जंग लड़ रहे हैं, वो उस जंग में कितनी आपको जीत हासिल हुई है?
देखिए, ये जो इलीगल माइनिंग का इशू है, ये सिर्फ Jammu का इशू नहीं है, ये ऑल ओवर India का। रादर मैं कहता हूँ कि जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पर ये माफिया जो है बड़े हद तक काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें इन्वेस्टमेंट बिल्कुल ज़ीरो है और जो बेनिफिट्स है वो hundred percent, five thousand, hundred percent बहुत ज़्यादा एक्सटेंशन है। तो आज की डेट में जो Illegal Mining को लेकर चल रहे हैं, तो हाई कोर्ट ने इन चीज़ों को लेकर सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट आई थी, दीपक कुमार की जजमेंट थी जो हरियाणा में और बाकी एरियाज़ को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने उसमें कुछ गाइडलाइन तय की थी कि अगर आपको माइनिंग भी करनी है रिवर बेड्स के ऊपर तो आपको उसको उसके लिए क्या क्या हिदायतें जो है सुप्रीम कोर्ट ने दी थी। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जब आई दीपक कुमार की, उसमें फिर सारा डिटेल आया और फिर सारे डिपार्टमेंट्स को और सारी स्टेट्स को बोला गया कि आपने के स्टेट में जो भी Illegal Mining है उसके ऊपर ध्यान रखा जाए। अनफॉर्चुनेटली हमारी स्टेट ने उस चीज़ की तरफ ध्यान नहीं रखा। हमारा जो Jammu डिस्ट्रिक्ट है, Jammu एरिया है, इसमें जो रिवर तवी है ये एक ही वाटर ड्रिंकिंग वाटर सोर्स है, क्योंकि हमारा जो ड्रिंकिंग वाटर है वो चिनाब रिवर से नहीं आता, रावी से नहीं आता, कहीं और से नहीं आता, सिर्फ रिवर तवी ही है। और इसके बेड 2014 तक इतने सूख चुके थे कि लोगों को पानी की हर जगह किल्लत हो रही थी, स्पेशली किल्लत हो रही थी कंडी एरियाज़ के बीच में। और पानी वाटर बेड तो सूख गए थे, उसके साथ साथ इम्प्यूरिफाइड जो गंदा पानी था वो लोगों के घरों में आना शुरू हो गया था। हाई कोर्ट ने रिवर तवी के बीच में इन चीज़ों का संज्ञान लेते हुए रिवर तवी के ऊपर, जो कि ओनली वाटर सोर्स है, हर घर में पानी देता है, उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में जाता है, सांबा में जाता है, Jammu में जाता है, हर घर में कितनी पॉपुलेशन Jammu के ऊपर Jammu में आती है, माइग्रेट होके आती है, या दरबार मूव में, सारा पानी तवी से आना है, तो पानी तो चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने, क्योंकि माइनिंग से पर्कुलेशन नहीं हो रही थी, वाटर टेबल सूख गए थे, वो फिर उन्होंने स्टे लगाया था।
स्टे लगा, लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि यहाँ पर Illegal Mining जो है वो बदस्तूर की जा रही है।
देखिए, उसके लिए जो है एक हमारे पास दो चीज़ें हैं, या तो हम ग्रीन इकॉनमी को सेव कर लें या हम सिल्वर इकॉनमी को सेव कर लें। अब जहाँ तक कंस्ट्रक्शन का सवाल है वो तो ज़रूरी है। हाई कोर्ट ने जो स्टे लगाया वो सिर्फ रिवर तवी को लेकर लगाया है, बाकी जो नदी है, नाले हैं, उसको स्टे नहीं लगाया गया। अब लोगों को यहाँ पर जो ठेकेदार हैं या जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, जो बड़े बड़े जो माफिया हैं, उनको रिवर तवी सोर्स जो है वो पास पड़ता है, इसलिए उनको ज़्यादा प्रॉब्लम रिवर तवी से है। चिनाब से सारी रेत आ रही, नहरों से, जो नहर जब सूख जाती है, आप ऐसा सिस्टम कीजिए जहाँ से आपको रेत जो है वो आसानी से मिल सके। जब सर्दियों में नहर आपकी सूख जाती है तो आप वहाँ से रेत निकालिए। नहरों में कितनी रेत इकट्ठी हो जाती है। हमारी गवर्नमेंट अप्रैल से पहले पहले टेंडर दे देती है रेत निकालने के लिए, उठाती है, वो कहीं जाके फेंक देते हैं। आप उसको यूटिलाइज़ क्यों नहीं करते कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट के बीच में? उसके बाद हमारे कई नाले हैं जहाँ के ऊपर हम रेत निकाल सकते हैं, बजरी जो पत्थर है वो उठा सकते हैं, लेकिन वो नाले हम क्योंकि पास में कोई नाला रहा नहीं जो इंक्रोच नहीं है, इसलिए हम लोग वहाँ से निकालते नहीं हैं। बाहर जा नहीं सकते क्योंकि बाहर जाएंगे तो तेल ज़्यादा खर्च होगा। तो इसलिए लोगों को, क्योंकि रिवर तवी शहर के बीचों बीच है, इन्होंने किया है कि हम इसी रिवर के बीच में से निकालेंगे और हमारे पास और कोई चारा है नहीं, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा इनके जो प्लांट्स है वो भी रिवर के आगे पीछे लगे हुए हैं। तो दैट इज़ द रीज़न. और इसका अल्टरनेटिव भी है कि अगर आप इसको बचाना चाहते हैं, अगर आपको रेत की ज़रूरत भी है, तो आप बाकी रिवर से निकालिए। आपको रिवर तवी जो जिसमें जिस जिसका आप पानी पीते हैं उसी में से निकालने की क्या इतनी क्या ज़रूरत पड़ी हुई है।
आपसे बात करते हैं, अपना नाम बताइए।
जी, मेरा नाम रमन शर्मा है और I was को पिटिशनर जो एक पीआईएल हमारी थी Diwakar Sharma, Raman Sharma versus PCB pollution control board and state.
Particular क्या इस समय स्टेटस है और प्रेजेंटली अगर हम अपने Jammu Kashmir की बात करें तो यहाँ पर आपको क्या लगता है कि Illegal Mining अभी भी बदस्तूर जारी है?
देखिए, Illegal Mining तो बदस्तूर जारी है, आ, लेकिन मैं इसमें एक पर्सपेक्टिव ये भी कहना चाहूँगा कि अभी हम देख रहे हैं कि हमारे जो शहरी हैं उनको भी थोड़ी दिक्कत आ रही है इस चीज़ में। उनको अपनी माइनर मिनरल्स के लिए मान लीजिए कंस्ट्रक्शन जो हो रही है वो भी रुक रही है। आपने पिछले दिनों देखा होगा National Highway Authority of India या NHIDCL जो भी अगर कंस्ट्रक्शन करने के लिए, या हम घरों में भी देखते हैं आम लोगों को आज काफ़ी परेशानी हो गई है। इसका एक गलत असर ये हुआ, मुझे लगता है कि जो पहले हमें बजरी या रेत या हम पेबल्स लाते थे उसका रेट जो था बड़ा कम हो गया था। अब इसका मिसयूज़ जो है हमारी एडमिनिस्ट्रेशन ने किया। जो हमारी पीआईएल थी वो ओनली सिर्फ माइनिंग के लिए नहीं थी, उसमें तो गवर्नमेंट को ये भी कहा था, मैं रिमाइंड करवाना चाहता हूँ अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को, ये भी कहा था कि आप मैपिंग करिए एंटायर तवी की जो, और इलीगल एनक्रोचमेंट नहीं होनी चाहिए। वो इलीगल एनक्रोचमेंट आज भी वहीं पर है। सिर्फ माइनिंग की तरफ इसके ऊपर जोर दिया गया और हम देखते हैं कि एक बड़ी हैवी फीस भी कोर्ट की तरफ से रखी गई है। अब अब स्टेट को इसमें देखना चाहिए कि लोगों की जो अगर परेशानियाँ आ रही हैं इस चीज़ में, एक ऐसा कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए कि लोगों को परेशानी भी ना आए और Illegal Mining भी रुकी। हमें एक सिंक ऐसी बनानी पड़ेगी, एक ऐसा मेथड वहाँ पर बनाना पड़ेगा कि आम लोगों को परेशानी ना आए। कंस्ट्रक्शन का काम अगर हमारा रुक जाएगा, इकॉनमी हमारी रुक जाएगी। आप देखें पिछले दिनों, जैसे मैं आपको पहले भी कह रहा हूँ, National Highway Authority of India ने ये कहा है कि भाई हमारा कंस्ट्रक्शन का काम रुक रहा है, या कई डिपार्टमेंट्स भी आप देखें कि वो क्या कर रहे हैं, टेंडर्स निकाल रहे हैं कि हमें रेत बजरी, क्योंकि वो तो इसेंशियल चीज़ें हैं, वो हमें चाहिए, और उसका रेट बढ़ रहा है कि उन, आप उनके ठेके दे रहे हैं, लेकिन वो कहाँ से लोग उसको लेकर आएंगे, प्रोक्योर कहाँ से करेंगे। तो मुझे लगता है कि कोर्ट की मंशा जो थी बड़ी बेहतर थी कि इससे Illegal Mining रुकनी चाहिए। Illegal Mining तो रुकी नहीं है, अनफॉर्चुनेटली उसका गलत असर ये हुआ कि रेट्स जो है माइनर मिनरल्स के वो बढ़ गए हुए हैं।
सरकार ने जो है, जो रेत आज के डेट में जो रेत निकलती है अपने जो दरियाओं में से जहाँ से भी निकलती है, उसको जो सरकार ने बैन लगा रखी है। मेरी गुजारिश है सरकार से इसको खोला जाए, क्योंकि जो गरीब आदमी है वो इसमें बेचारा पीसा जा रहा है। जो रेत वैसे मार्केट में मिलती थी हज़ार रुपये की, वो आज के डेट में जो है चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये के खरीदने के लिए मजबूर है।
देखिए, माइनिंग का जो एक इशू है वो रिजॉल्व होना चाहिए, क्योंकि अगर सरकारी काम चल रहे हैं, उनकी कंस्ट्रक्शन चल रही है, तो जो आम नागरिक है उसको भी कंस्ट्रक्शन की नीड है। और क्योंकि जैसा हमारी पॉपुलेशन है तो जाहिर सी बात है उतनी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी भी बढ़ेगी, क्योंकि ये बात तो हो नहीं सकती कि नए घर नहीं बनेंगे, नए कंस्ट्रक्शंस नहीं होंगे, वो तो होनी है। उनको सही तरीके से और इस रिसोर्स का जुडिशियस यूज़ जो है वो सरकारी तंत्र भी और आम जनता भी उनके लिए कैसे हो सकता है, ये स्ट्रेटजी जो है हमारे जो इंटेलेक्ट लोग हैं, जो हमारे ब्यूरो ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो बैठ के इस एक स्ट्रेटजी को बनाए ताकि सबको जो है वो फ़ायदा मिले, किसी को ये ना लगे कि अब इस देश में उनके लिए जो घर है वो बनाना अब नामुमकिन हो चुका है।
हाँ, हमारा जो माइनिंग के रिगार्डिंग जो इशू पर्टेन कर रहा है उसमें अ, जो हमारे कोर्ट के आर्डर्स आए हैं कि हमें अ, कुछ बहुत लिमिटेड जो पॉकेट्स हैं हमारी एसेसिबल हैं। हमारे जो कंट्रैक्टर्स जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के साथ हैं या डिफरेंट डिपार्टमेंट के साथ इंटैक्ट है, उनमें जो उन्होंने रेट्स डिफाइन कर चुके हैं, जो एक साल से हमारे जो टेंडर्स फ्लोट हो चुके हैं, उस रेट्स पे आज इस माइनिंग को कंज्यूम करने के लिए उनके उनको बहुत भारी पड़ रहा है और कंट्रैक्टर्स के लिए भी बहुत मुश्किल हो रहा है कि माइनिंग मटेरियल उनको जो आ, मिल रहा है वो बहुत हायर रेट्स पे मिल रहा है। लेकिन न्यायालय का फैसला है, हमें उनका पालन करना हमारा एक प्रायोरिटी रहती है। फिर भी एक मिडवे क्या निकले ताकि हमारी डेवलपमेंट के जो काम within this very municipal corporation है वो चल पाए और अच्छी पेस के साथ चल पाए। हमारी अवनी मैम है, हमारी कमिश्नर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, वो भी कार्यरत हैं इस सिलसिले में, फॉलो अप कर रही हैं। हमारे जेसीडब्ल्यू हैं, हमारे म्युनिसिपल जॉइंट कमिश्नर वर्क्स के, वो भी उनके इंटैक्ट है, ताकि जल्द ही जो चार पॉकेट्स जो एलो किए हुए हैं, जैसे हमारा सांबा का है, उधमपुर का है, जोड़ियाँ का है और एक हमारा Poonch का है, अगर वो उसमें से हमें एक नियर बाय पॉकेट्स हमें एलो कर दे तो एक मुमकिन रास्ता निकल सकता है कि हमारे जो डेवलपमेंट के काम हैं वो दोबारा उसी पेस के साथ हमारे स्टार्ट हो पाए।
जी हाँ दर्शकों, Illegal Mining पर बैन तो है, लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि हमारे समाज में जो है इसका धड़ल्ले से इस्तेमाल किया जा रहा है। अब ये प्रशासन का दायित्व बनता है कि उन्हें चेक करना पड़ेगा और कंट्रोल भी करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि अगर Illegal Mining पर बैन है तो किस तरह से इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, कौन लोग हैं जो इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। जी हाँ, इसका मोटिव ये था बैन करने का कि हम अपने जल स्रोतों का जो है संरक्षण कर सकें, हम अपना पीने का पानी जो है उसका बचाव कर सकें। लेकिन जिस तरह से हम देख रहे हैं कि कंस्ट्रक्शन के काम जो खासकर हम Jammu की बात करें यहाँ पर काफ़ी देखने को मिल रहे हैं, चाहे सराउंडिंग एरिया की ही क्यों ना बात की जाए, यहाँ पर प्रशासन को चेक करना होगा और देखना होगा कि जो मटेरियल इस्तेमाल में लाया जा रहा है क्या वो लीगल वे से खरीदा गया है या फिर इलीगल तरीके से जो है उसको खरीदा गया है। इस पर प्रशासन को ज़रूर ध्यान देना होगा और जिस तरह से हाई कोर्ट ने बैन किया गया है Illegal Mining पर, इसको अब सरकार का दायित्व बनता है, एडमिनिस्ट्रेशन का दायित्व बनता है, वो संजीदगी का परिचय दे। इसी के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे, नमस्कार।